नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे, ठीक होंगे। तो आज हम बात करते हैं Rajasthan police constable 2021 के बारे में। तो रा, दोस्तों, Rajasthan police constable भर्ती परीक्षा में आवेदन की अंतिम तिथि तीन दिसंबर थी, जिसको नहीं बढ़ाया गया है और तीन दिसंबर की अवधि समाप्त हो चुकी है। लेकिन एक बड़ी खुशखबरी हमारे सामने आई है कि ऑनलाइन आवेदन में यदि विद्यार्थी से किसी प्रकार की त्रुटि हुई है, कोई गलती हुई है, तो हम ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि के पंद्रह दिन बाद तक उसमें संशोधन कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, 18 दिसंबर तक तीन सौ रुपये के शुल्क के साथ आवेदन में हुई किसी भी प्रकार की त्रुटि को हम संशोधन कर सकते हैं और उसको ठीक कर सकते हैं। और इस बात की जानकारी हमें एडीजी विनीता ठाकुर ने बताया था कि भर्ती के लिए जारी विज्ञप्ति के अनुसार आवेदन पत्र भरे जाने का अंतिम दिनांक से पंद्रह दिन तक ऑनलाइन पत्र में हम संशोधन कर सकते हैं। तो दोस्तों, विद्यार्थियों से आवेदन पत्र में यदि स्वयं के नाम में कोई गलती हुई हो तो उसका संशोधन कर सकते हैं, अपने पिता के नाम में संशोधन कर सकते हैं और आवेदन पत्र संख्या के अतिरिक्त कोई भी संशोधन कर सकते हैं। दोस्तों, संशोधन चार दिसंबर से अठारह दिसंबर तक, चार दिसंबर से अठारह दिसंबर 2021 की रात ग्यारह बजकर उनसठ मिनट तक किया जाएगा। आवेदन पत्र में संशोधन हेतु अभ्यर्थी को तीन सौ रुपये का शुल्क देना होगा। तो दोस्तों, यदि हमसे आवेदन में किसी प्रकार की गलती हुई है तो हम तीन सौ रुपये देकर अपने आवेदन में संशोधन कर सकते हैं या गलती हुई है तो उसे हम सुधार सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, ये ये थी आज हमारी इस वीडियो में जानकारी। मिलते हैं एक और अगली वीडियो में। यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।